हमारे जो इंडिया के First Education minister हुए, उनका नाम पता है? चलो मैं एक बार बुलवाता हूँ। मौलाना सैयद अबुल कलाम गुलाम मुयुद्दीन अहमद बिन खैरुद्दीन अल हुसैनी आज़ाद। गुलाम और Azad, love you as a friend हो गया, नाम में ही है ना। अच्छा चलो इनका जरा कागज़ देखते हैं। आजकल तो मौसम ही चल रहा है कागज़ देखने का। तो ये पैदा कहाँ हुए थे? जहाँ ये पैदा हुए थे, वैसे तो उसके बारे में भाई हमें बोलने का हक भी नहीं है, मतलब वी आर नॉट क्वालिफाइड। पर चलो एक गैस देता हूँ, ये जहाँ पैदा हुए थे उस जगह के नाम पे एक क्रॉप का भी नाम है। बताऊँ कहाँ? मक्का। ठीक, चलो आजकल आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस करी होगी कि लोग ना डिग्रियां बहुत पूछ रहे हैं, मतलब कि फलानी सरकार ने अलाने को फलाना बना दिया, मतलब यहाँ तक हद हो गई है कि बबलू के पीछे भाग रहा है बबलू, बबलू के आगे बबलू के वाले लोग भी डिग्रियां पूछ रहे हैं ना। तो हम इनकी डिग्री पूछते हैं। जो हमारे First Education minister थे वो कहाँ से डिग्री लेकर आए थे, कहाँ के यूनिवर्सिटी के टॉपर थे? मैं बताऊं, हिंट देता हूं। हमारे First Education minister, ध्यान से सुनना, वहीं से पढ़े हुए थे, which sounds like mother but teaches murder. सही जवाब मदरसे से। ये मदरसा टॉपर थे। मतलब हमारे जो इंडिया के First Education minister थे वो किसी कॉलेज स्कूल गए ही नहीं, इनकी सारी क्वालिफिकेशन फ्रॉम मदरसा थी, मदरसा सर्टिफाइड। ठीक, अब जो हमारी मेन स्ट्रीम मीडिया है वो ऐसा हमको बताती है कि भाई ये जो मौलाना अबुल कलाम गुलाम आज़ाद थे, जो ये सब, ये ना नेशनलिस्ट थे। जब ये सुना तो ऐसा लगा कि बिल्कुल क्रस का रिप्लाई आ गया। ठीक, अब ये कितने नेशनलिस्ट थे इसके लिए भाई हमने जब चेक करने के लिए डॉक्टर सालुके के पास भेजी रिपोर्ट, तो वहां से क्या पता लगा, ऐसा हमको बताते हैं कि भाई ये इसलिए नेशनलिस्ट थे क्योंकि इन्होंने पार्टीशन का विरोध किया, ये नहीं चाहते थे पार्टीशन हो, बस इसी में फिर ले गए, ओहो माय गॉड माय गॉड। पर ये पार्टीशन क्यों नहीं चाहते थे ये पता है आपको, और नहीं पता तो क्यों नहीं पूछता है भारत। मैं आपको बताता हूं क्यों नहीं चाहते थे। क्योंकि ये जो गुलाम आजाद थे ये ऐसा मानते थे कि भाई इस देश पे इनके पुरखों ने पता नहीं कौन से वालों ने 800 साल तक राज किया है, और तब भी ये लोग माइनॉरिटी में थे। तो अभी अगर जिन्ना की डिमांड मांग लेंगे, पाकिस्तान मान लेंगे, तो एक बहुत छोटा हिस्सा इनको मिलेगा जिस हिस्से पे इन्होंने बहुत दिनों तक राज किया है। ठीक, पहली चीज। दूसरी, जो वो विकिपीडिया है जहां से सारा ज्ञान ले लेते हैं आजकल, जो डिबेटर चले आते हैं और डिस्टोरियंस हमें ऐसा बताते हैं कि he was prominently leading the causes of Hindu Muslim unity as well as espousing secularism and socialism. तो ऐसी लाइन ही मार दी कि सब खत्म अब इसके सामने तो, है ना। वो खिलाफत जिहाद है ना 1919 में जो हुआ था भारत में, उस टाइम हुआ क्या था कि तुर्की के खलीफा को अंग्रेजों ने निपटा दिया था। अब उससे भाई ये जो मौलाना गुलाम आजाद थे ये इतने हर्ट हो गए, इतने ऑफेंडेड हो गए कि इन्होंने फतवा दिया। हाँ जी, हमारा जो पहला एजुकेशन मिनिस्टर था वो फतवाबाज था, फुल फतवेबाजी, है ना। तो इन्होंने भाई एक दिन सच्चे सेकुलर मौलाना ने फतवा दिया। फतवा क्या दिया कि भैया ये ब्रिटिश हुकूमत जो है ये दारुल हरब है, यानी यहाँ मुस्लिम्स माइनॉरिटी में है, राज नहीं कर रहे।
तो या तो आप लोग भैया यहाँ रहना गुनाह है, तो इसके लिए या तो आप लोग भाई जिहाद वेज करो। अब जिहाद कौन सा, वो रेडियो मिर्ची साइमा वाला नहीं कि जो पागल बनाती है जिहाद, वो जो सीए के टाइम आईबी अफसर अंकित शर्मा के साथ किया गया था, या आए दिन आप देखते हो बुल्ले फटते हैं अभी फ्रांस में सैमुअल पैटी की जो गला काटा, वो भी जिहाद है ना। या तो वो जिहाद करो वरना माइग्रेट कर जाओ। अब इनकी बात मानकर बहुत सारे बुल्ले अफगानिस्तान चले गए, ठीक। कुछ ने जिहाद करने का भी प्रयास किया, उस पर एक वीडियो बनाएंगे ही कभी। और एक बात बड़ी मतलब हमको सरप्राइजिंग पता चली कि ये मोहनदास करमचंद गांधी के ना मतलब बहुत हार्डकोर फैन, मतलब भक्त थे, है ना, भक्त नहीं सॉरी, नमाजी थे। इनमें तो नमाजी होता होगा। मैं बताता हूं कितना। 1946 में जो कैबिनेट मिशन जब इंडिया आया तो उसके प्रपोजल्स में एक ये भी था कि भाई अगर ये सारे बुल्ले भारत में रह जाएं तो इनको 50% सीटें और एक वीटो पावर भी, यानी कोई भी ऑर्डिनेंस कोई भी बिल तब तक पास नहीं होगा जब तक ये लोग चाहेंगे नहीं, वीटो लगा के कुछ भी रुकवा सकते हैं। इस प्रपोजल को उस टाइम पे जो मौलाना गुलाम आजाद थे, कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी हुआ करते थे, तो इन्होंने बिना कईयों के बाप सॉरी कईयों के बापू मोहनदास करमचंद गांधी को बिना बताए, इनफैक्ट उस टाइम किसी भी बड़े नेता को कांग्रेस के सलाह किए बिना ये प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया था। वो तो भला हो कि वो कैबिनेट मिशन वाला जो प्लान है वो एक्सेप्ट ही नहीं हुआ और इनके मंसूबे ऐसे ही रह गए, ठीक। और इनके बारे में जो एक चीज सबसे ज्यादा मुझे अच्छी लगी कि ये सेकुलर थे, मतलब ये इतने सच्चे सेकुलर हैं कि जो सेकुलरों का ब्लू आइड बॉय है ना, वो अकबर जिल्ले इलाही बादशाह, जिनने एक नया धर्म भी चलाया था पता नहीं क्या क्या, उस तक को नहीं छोड़ा। उसकी भी इन्होंने क्या क्रिटिक की कि अकबर की जो टॉलरेंट पॉलिसीज हैं, जो शायद सो कॉल्ड टॉलरेंट पॉलिसीज हैं जो वो करने लगा था, वो ना इंडियन इस्लाम के लिए सुसाइडल हैं। मतलब और यही नहीं, इन्होंने जो अहमद सिरहंदी था, जो अकबर का कंटेम्परेरी था, जिसने दबा के लानतें भेजी अकबर को, उसको ग्लोरीफाई किया, उसको अब ये बंदा फैंटेसाइज कर रहा है। मतलब कि उसके ही अहमद सिरहंदी ने जब इतना सब किया, अकबर का विरोध तो दोबारा जो इस्लाम था, टॉलरेंट इस्लाम जो था, जो सब क्यूटी क्यूटी गुडी गुडी वाला था, वो दोबारा अपने सच्चे रास्ते पे आया। अब सच्चा रास्ता क्या था दीन का, कि पर्सिक्यूशन ऑफ काफिर्स, ठीक। और उसकी तारीफ, अहमद सिरहंदी की तारीफ में कसीदे लिख लिख के इन्होंने कागज फाड़ दिए मौलाना ने, है ना। अब आप बताइए ये बंदा कितना सेकुलर था, ये कितना पढ़ा लिखा इंटेलेक्चुअल था, इसकी डिग्री क्या थी, आपने कभी सोचा? और इसका जो बर्थडे है वो हमारे यहाँ नेशनल एजुकेशन डे मनाते हैं। अब धन्य हो भारत, धन्य हो भारत की जनता, और धन्य है हम, है ना।